हेलो गाइज़, आप जुड़ चुके हैं आपके अपने YouTube channel Student Updates के साथ। और गाइज़ आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Jammu and Kashmir service selection board की तरफ से जारी न्यू प्रेस रिलीज़ के बारे में। गाइज़ ये जो प्रेस रिलीज़ है ये 17 अगस्त को यहाँ पर JKSSB की तरफ से जारी की गई है। पूरी आपको इस वीडियो में जानकारी दी जाएगी कि क्या कहा गया इस प्रेस रिलीज़ में। वीडियो में आप एंड तक बने रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आप जम्मू कश्मीर से हैं, स्टूडेंट हैं या फिर किसी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, current updates, notification, news time to time अपने मोबाइल पर पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर सब्जेक्ट की अगर बात करें तो देख सकते हैं आप, यहाँ पर जो है कहा गया है JKSSB resumes examination process after second wave of COVID CBT for more than 1200 posts of different categories in health and medical education department commences today। यहाँ पर कहा गया है कि जो, आ, जो मतलब health and medical education department की जो 1200 पोस्टर्स थी उनके लिए यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की जो सेकंड वेव थी उसके बाद फर्स्ट टाइम जो है ये एग्ज़ाम लिया जा रहा है, जो कि सीबीटी एग्ज़ाम होगा और जो कि 17 से यानी कि कल से ही स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, अगर बात करें यहाँ पर टोटल 1200 पोस्टर्स थी, 17 से लेकर 24 अगस्त के बीच में ये एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पर अगर कल की ही बात करें तो यहाँ पर 8810 जो है कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम देना था 35 अलग अलग लोकेशन में, जिसमें यहाँ पर श्रीनगर आता है, बडगाम, बारामूला और जम्मू डिस्ट्रिक्ट आता है। ठीक है, मल्टी मल्टीपल बैचेस थे जो कि नाइन ए एम से लेकर सिक्स पी एम के बीच में एग्ज़ाम था। ठीक है, जो कि 17 पोस्टर्स थी, जिन कैंडिडेट का कल एग्ज़ाम हुआ है 71 पोस्टर्स के लिए एग्ज़ाम हुआ है। ठीक है, जिसमें मैंने आपको बता दिया 8810 कैंडिडेट्स का एग्ज़ाम होना था, लेकिन यहाँ पर जो है 4962 कैंडिडेट ही जो है अपेयर्ड हुए। 4962 कैंडिडेट्स ने ही एग्ज़ाम दिया, जो कि 56.32% होता है। ठीक है, जिसमें सिर्फ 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 और सिर्फ 56.32% कैंडिडेट अपेयर हुए कल के एग्ज़ाम में। तो गाइज़ ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट थी। उम्मीद करते हैं कि आपको पूरी जानकारी मिल चुकी होगी। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.